Hello friends, welcome to my Studyfit channel. दोस्तों, आज मैं मुलायम उत्तकों की चोटें कौन-कौन सी होती हैं, यानी Soft Tissue Injuries कौन-कौन सी होती हैं, उसके बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इसके पहले मैं चोटें कितने प्रकार की होती हैं, खेल की प्रकृति के आधार पर, चोट की प्रकृति के आधार पर, शरीर की रचना के आधार पर एंड अवधि के आधार पर कौन-कौन सी प्रकार की चोटें होती हैं, इसके बारे में पहले वाले वीडियो में पार्ट वन में बता चुकी हूँ। ये पार्ट टू है। इसमें मैं मुलायम उत्तकों की चोटें, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, मुलायम उत्तकों की चोटें भी दो भागों में डिवाइड किया गया है। मुलायम उत्तकों की लघु चोटें, जिसे माइनर सॉफ्ट टिश्यू इंजरी कहते हैं। दूसरा, मुलायम उत्तकों की मुख्य चोटें, जिसे मेजर सॉफ्ट टिश्यू इंजरी बोलते हैं। दोस्तों, ये इंजरी वाला पार्ट आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप इसे अच्छे से पढ़ नहीं पाते हैं, इसलिए मैं इसको शॉर्ट में वीडियो बना रही हूँ, जो आपके एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। एंड दोस्तों, सभी डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, बस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एंड पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं मुलायम उत्तकों की चोटों के बारे में। तो मैंने क्या बताया, इसको दो भागों में बांटा गया है, मुलायम उत्तकों की लघु चोटें माइनर सॉफ्ट टिश्यू इंजरी एंड मुलायम उत्तकों की मुख्य चोटें, जिसे मेजर सॉफ्ट टिश्यू इंजरी बोलते हैं। तो माइनर सॉफ्ट टिश्यू इंजरी के अंतर्गत Abrasions, इंसिजन्स यानी कटाव, लेक्रेशंस, पंचर, Blister यानी छाले, Callous यानी कठोर त्वचा, Avulsion आते हैं। एंड मुख्य Soft Tissue Injuries के अंतर्गत muscle soreness, muscles hematoma, muscles rupture, sprain, strain, contusion आदि आते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे माइनर सॉफ्ट टिश्यू इंजरी यानी मुलायम उत्तकों की चोटें कौन-कौन सी होती हैं। दोस्तों, मुलायम उत्तकों की चोटों में सबसे पहले Abrasions की बात करेंगे। Abrasions के अंतर्गत दोस्तों ये होता है, Abrasions मतलब होता है छिल जाना, रगड़ जाना यानी लाल पड़ जाना, मैदान पे गिर जाने या रगड़ लग जाने पर ये चोट लगता है। क्वेश्चन में इस प्रकार से पूछता है कि रगड़ लग जाना क्या कहलाता है या लाल पड़ जाना क्या कहलाता है।
तो दोस्तों एब्रेशन में अक्सर मैदान में गिर जाने पर या रगड़ लग जाने पर चमड़ी लाल पड़ जाती है, उसमें ब्लड नहीं आता है, छिल जाती है एक प्रकार से अपनी भाषा में। तो इसको अन्य नाम से जैसे कि turn burn, turf burn, gate burn, floors या सिंडर बर्न के नाम से जाना जाता है। खेल मैदान के सतह के आधार पर एब्रेशन को स्ट्रॉबेरी भी कहा जाता है। दूसरा है दोस्तों इंसिजन्स, यानी कटाव, यानी कट लग जाना, यानी नुकीले उपकरण से कट लग जाना, चमड़ी, टेंडन या पेशी व रक्त वाहिनियों पर ये लगता है, यानी नुकीले उपकरण से चमड़ी, टेंडन या पेशी या रक्त वाहिनियों पर कट लग जाना इंसिजन्स कहलाता है। लेक्रेशंस, लेक्रेशंस में क्या होता है कि चमड़ी पर आघात लगने से चमड़ी जो है फट जाती है और रक्त का स्राव होने लगता है। चमड़ी पर आघात लगने से चमड़ी फट जाती है और रक्त का स्राव होने लगता है, तो उसे Laceration कहते हैं। ध्यान रखिएगा, Laceration में चमड़ी फट जाती है, ठीक है, और रक्त का स्राव भी होता है। पंचर, पंचर शब्द से ही ज्ञात हो रहा है, इसका हिंदी अर्थ होता है छिद्र हो जाना, यानी नुकीले नुकीले उपकरण से मुलायम ऊतक में छेद हो जाता है, जिससे खून निकलने की संभावना बनी रहती है कुछ दिनों तक, तो इसे पंचर कहते हैं। दोस्तों हम बता दें, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि घाव कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों घाव चार प्रकार का होता है, जिसका शॉर्ट ट्रिक है पीला, पी I L A. इस पीला से आप घाव के चारों प्रकारों को याद कर सकते हैं। जैसे जिस चारों में बताई अभी, एक घाव के प्रकार हैं, जैसे कि पीला, पी से पंचर यानी छेद हो जाना, शॉर्ट में हम इसको बता रहे हैं। आई से इंसिजर्स यानी कट लग जाना, एल से Laceration यानी रगड़ लग जा लगकर रक्त आना, ए से Abrasions यानी लाल पड़ जाना। ये आपका शॉर्ट ट्रिक है। पीला यानी घाव के चार प्रकार होते हैं। पीला, P I L A, puncture, incisions, laceration, abrasion, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों Blister.
यानी छाले। Blister यानी छाले, ये क्या होता है कि चमड़ी की सतह पर बार बार रगड़ लगने से चमड़ी की ऊपरी सतह जिसे एपिडर्मिस कहते हैं और चमड़ी की ऊपरी सतह एपिडर्मिस निचली सतह डर्मिस से अलग हो जाती है और दोनों के बीच में तरल पदार्थ भर जाता है, कभी-कभी खून भी भर जाता है, इसी को हम Blister कहते हैं। ये तो आप समझ गए होंगे कि बार-बार यदि आपके चमड़ी पर रगड़ लग रहा है, आपकी चमड़ी की ऊपरी सतह एपिडर्मिस निचली सतह डर्मिस से अलग हो जा रही है और दोनों के बीच में तरल पदार्थ भर जा रहा है और खून भी भर जा रहा है कभी-कभी, तो उसी को Blister या छाले कहते हैं। नेक्स्ट है Callous यानी कठोर त्वचा, इसे ठेले भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, जैसे कि हाथों की हथेली या पैरों की तलुआ, इस पे बार बार अगर घर्षण हो रहा है, दाब हो रहा है आदि पड़ने पर बाहरी चमड़ी एपिडर्मिस को बाहरी चमड़ी कहते हैं, एपिडर्मिस मोटी व सख्त हो जाती है, जिसे ठेले या Callous कहते हैं या कठोर त्वचा कहते हैं। नेक्स्ट है एवल्जन्स। Avulsion ये क्या है दोस्तों, जैसे कि सीधे प्रहार से मुलायम उत्तक हड्डी से अलग हो जाए मगर शरीर से वो जुड़ा रहे, इसी के Avulsion कहते हैं। मतलब सीधे प्रहार, यदि आप किसी चीज से सीधे चोट लग गया, आपकी मुलायम उत्तक भी हड्डी से, मुलायम उत्तक जो है हड्डी से अलग हो गया बट शरीर में थोड़ा जुड़ा हुआ है, उसी में लटका हुआ है, उसी को Avulsion कहते हैं। तो दोस्तों ये तो था माइनर Soft Tissue Injuries यानी मुलायम उत्तक की लघु चोटें। अब बात करते हैं मेजर Soft Tissue Injuries यानी मुलायम उत्तकों की मुख्य चोटों के बारे में। ये दोस्तों ये चोटें माइनर Soft Tissue Injuries की तुलना में अधिक लगती हैं। इसके अंतर्गत आपके पहला है मसल सोरेंसन्स। मसल सोरेसन दोस्तों ध्यान से पढ़िएगा, ये बहुत बार पूछा जाता है मसल सोरेसन के बारे में। इसमें क्या होता है कि जब कोई खिलाड़ी मुश्किल भरा दर्द सहित कार्य करता है तो उसे मसल सोरेसन कहते हैं, यानी कार्य करते समय तीखा दर्द होता है, पेशी तंतु में सूजन आ जाती है, इसके कारण शरीर में पानी की कमी तथा विद्युतीय अपघटकों में असंतुलन हो जाता है। इसे मसल्स क्रैम्प भी कभी बोला जाता है। दोस्तों चोटग्रसित पेशी में अचानक से तीखा दर्द उत्पन्न होता है, तो क्वेश्चन जब पूछेगा तो उसमें अचानक से तीखा दर्द शब्द का प्रयोग होगा। जहां पे अचानक से तीखा दर्द की शब्द का प्रयोग होगा वहां पे आप जान लीजिएगा कि मसल सोरेंसन्स की बात कर रहा है। जैसे कि आप कोई कार्य कर रहे हैं, अचानक से आपको तीखा दर्द महसूस हुआ या पहले से कोई चोट लगा हुआ है, तो अचानक से आप में तीखा दर्द महसूस हो रहा है, वही आपका मसल सोरेंसन्स कहलाता है।
नेक्स्ट है मसल्स हेमाटोमा। ये क्या होता है दोस्तों? मुलायम उत्तक में रक्त का भर जाना या इकट्ठा हो जाना। हेमाटोमा क्या कहलाता है? मसल्स हेमाटोमा मुलायम उत्तक में रक्त का भर जाना या इकट्ठा हो जाना ही आपका मसल्स हेमाटोमा कहलाता है। ठीक है, या यानी किसी अंग पर जोर से आघात लगने पर मुलायम उत्तक, पेशी, लिगामेंट, टेंडन आदि में रक्त का इकट्ठा हो जाना, इसे चमड़ी की परतों के नीचे तौर पर साफ तौर पर देखा जा सकता है। ठीक है, यानी किसी चीज से आपके अंग पर आघात लग रहा है जोर से, तो उसमें आपके मुलायम ऊतक, पेशी, लिगामेंट, टेंडन आदि में रक्त भर जाता है, इकट्ठा हो जाता है। इस चीज को आप चमड़ी में के परतों के नीचे आराम से देख सकते हैं। जैसे कि आपको कभी-कभी होता होगा, ये सभी क्रियाएं जो भी मैं बता रही हूँ आपके साथ हो चुका होगा। ठीक है, आपको कभी-कभी अचानक से चोट लगता है, आप देखते हैं कि वो एकाएक एक गोला सा गुब्बारा सा बन जाता है और उसमें ब्लड भरा रह, ब्लड या ब्लड इकट्ठा हो जाता है। बहुत दिन तक वो उसी में आ, मतलब जैसे जला जलन होता है, आग से जल जाते हैं, उसी प्रकार का हो जाता है और उसमें रक्त भरा रहता है बहुत दिन तक। उसके बाद बहुत दिन के बाद वो ठीक होता है अपने आप। फिर होता है आपका Spain. दोस्तों दो चीजों में बहुत कंफ्यूज होते हैं लोग, Spain और Strain में, तो आज कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। Spain जिसे हिंदी में मोच कहते हैं, ये लिगामेंट की तीव्र रूप से अधिक खिंच जाने को Spain कहते हैं। जब हमारे लिगामेंट जो हड्डियों को हड्डियों से जोड़ों पर जुड़ता है वो तीव्र रूप से अधिक खिंच जाता है तो उसे हम Spain कहते हैं, यानी मोच कहते हैं। दूसरा है, नेक्स्ट है आपका Strain यानी खिंचाव, यानी पेशी या टेंडन के जोरदार संकुचन या अधिक खींचा खिंच जाने से खिंच जाता है तो उसे हम Strain कहते हैं, खिंचाव कहते हैं। थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं Spain और Strain पर। दोस्तों जैसा कि Strain, Spain और Strain में आप बहुत कंफ्यूज रहते हैं, इसके लिए आप ट्रिक याद कर लीजिए। Spain न कर करके आप स्प्रेनली कहिए और Strain न करके स्ट्रेनम कहिए। आपको याद हो गया कैसे? स्ट्रेनली कहे, स्प्रेनली आप बोलेंगे तो Spain किसके अधिक खिंच जाने से होता है? स्प्रेनली, Spain, Spain मोच हो गया, लस ली से लिगामेंट्स हो गया, ठीक। स्प्रेनली यानी Spain लिगामेंट के तीव्र खिंच जाने के या आवश्यकता से अधिक खिंच जाने को से Sprain होता है, स्प्रेनली यानी Spain लिगामेंट के खींचने से होता है। इस, इस, Strain यानी खिंचाव, स्ट्रेनम, इसको Strain न बोल करके स्ट्रेनम बोलिए, यानी कि म से मांसपेशी या टेंडन के जोरदार संकुचन या अधिक खिंच जाने से Strain होता है। तो आप Strain और Spain याद करने के लिए स्प्रेनली और स्ट्रेनम याद कर लीजिए। स्प्रेनली यानी लिगामेंट की चोट, स्ट्रेनम यानी मांसपेशी और टेंडन की चोट। नेक्स्ट है Contusion, जिसे हिंदी में गुम्बड़ बोलते हैं। यह क्या होता है कि चमड़ी के नीचे पेशी में रक्त जम जाना या नीला पड़ जाना, किस चमड़ी के नीचे पेशी में रक्त जम जाना या नीला पड़ जाना, किसी जिससे जैसे कि किसी बाहरी उपकरण के जोरदार प्रहार से पेशी के किसी से टकरा जाने पर इसमें रक्त वाहिनियां, पेशी, टेंडन, तंत्रिकाएं भी सम्मिलित होती हैं। तो इस प्रहार के कारण रक्त वाहिनियों के कुचल जाने से रक्त पेशियों में आ जाता है। जैसा कि आप, ये सामान्य सी बात है, गुम्बड़ यानी ये आपके साथ होता रहता है, अचानक से चोट लग गया और वो नीला पड़ गया तो बहुत दिन के बाद धीरे धीरे जाता है। तो दोस्तों ये था आपका मुलायम उत्तकों की चोटें। इससे बहुत बार क्वेश्चंस पूछता है, हमेशा पूछता है, Abrasion, Laceration, पंचर्स, इंसीजर्स क्या है, Blister क्या है, Callous क्या है, Avulsion क्या है, एंड Spain Strain क्या है, Hematoma क्या है, Muscle soreness क्या है। तो दोस्तों ये आज मैंने मुलायम उत्तकों की चोटों यानी Soft Tissue Injury के बारे में बताया। इसका नेक्स्ट वीडियो यानी पार्ट थर्ड हड्डी की चोटें होंगी, जिसमें से आपका simple fracture, compound fracture, complicated fracture, comminuted fracture, impacted fracture, green stick, depressed fracture and pathological fracture and stress fracture, march fracture, fracture, इस सब, इस सब के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी वीडियो पहुंच सके दोस्तों। एंड दोस्तों जो भी आपको अच्छा लगा होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, जो भी इसमें कमियां होंगी उसे भी कमेंट में बताइएगा दोस्तों। एंड जो भी टॉपिक्स बचा हुआ है उसको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करती रहूंगी। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।